Friend, this is Mansi. Welcome back to my YouTube channel. Today we will do exercise 1.1 question number 9 of class 12th. Show that the each of the relation R in the set A equals to x belongs to Z. Z means integer. X की वैल्यू जो है वो लाई कर रही है ज़ीरो टू ट्वेल्व के बीच में, गिवन बाय आपको पहला बताना है कि R of A B A minus B is a multiple of four, मतलब जो आर सेट के अंदर ऑर्डर पेयर लेने हैं वो मल्टीपल ऑफ फोर होने चाहिए जो फोर से डिवाइड हो जाते हो। And A B, A equals to B, इसमें ए और बी को इक्वल्स लेना है, जो भी ऑर्डर्ड पेयर होंगे ये दोनों इक्वल्स में होंगे, तो प्रूव करो कि ये इक्विवेलेंस होगा। फिर साथ में ये बताना है कि set of all element related to one in each case, तो हमें ये बताना है इसके अंदर हमें वो राइट करने हैं जिसके अंदर जो आपका ऑर्डर्ड पेयर होगा उसके अंदर वन आ रहा होगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपना आर बनाते हैं, तो आर के अंदर हमें मल्टीपल ऑफ फोर लेने हैं। ठीक है, तो जैसे मान लो मैंने एक ऑर्डर पेयर बना लिया वन वन, ठीक है, जो कि मल्टीपल ऑफ फोर हो गया। ठीक है, एक मैंने बना लिया ज़ीरो फोर, एक मैंने बना लिया फोर ज़ीरो, ठीक है, तो इस तरह से बन जाएंगे। और क्या हो सकते हैं, टू सिक्स, सिक्स टू, ठीक है, ऐसे ऐसे हमारे बहुत सारे ऑर्डर पेयर बन जाएंगे। हमें सारा लिखने की नीड नहीं है। अब हम पहला करेंगे रिफ्लेक्सिव। अब रिफ्लेक्सिव क्या होता है, रिफ्लेक्सिव में क्या होता है, A A belongs to R. अब A A belongs to R होना चाहिए, इट मीन्स जो भी आप ऑर्डर्ड पेयर लोगे, जैसे वन वन, टू टू, ठीक है, थ्री थ्री, फोर फोर, क्योंकि ट्वेल्व तक है तो ट्वेल्व तक बन जाएंगे। तो अब आप इनका डिफरेंस चेक करेंगे तो वो क्या आर में जाएगा, हाँ, क्योंकि देखो वन माइनस वन क्या होता है, ज़ीरो होता है। अगर वन माइनस वन हमारा ज़ीरो होता है तो ज़ीरो जो है मतलब फोर जो होगा वो ज़ीरो को भी डिवाइड करेगा, तो it means multiple of four हो गया। ठीक है, तो पहली प्रॉपर्टी हमारी क्या होगी, रिफ्लेक्सिव हो गई। अब दूसरी हमारी क्या है, सिमेट्रिक। दूसरी हमारी क्या है, सिमेट्रिक। अब सपोज मैंने इसके अंदर क्या होता है, A B belongs to R, तो B A belongs to भी क्या होना चाहिए, आर होना चाहिए। ठीक है, अब हम चेक करते हैं, जैसे A B belongs to R, तो कोई भी हमने ऐसा ऑर्डर्ड पेयर लिया जैसे टू सिक्स, ठीक है, अब टू सिक्स लिया, अब टू सिक्स आर को बिलोंग कर रहा है ए माइनस बी, तो टू माइनस सिक्स हो जाएगा, क्योंकि ये एब्सोल्यूट वैल्यू जो कि पॉजिटिव हो जाएगी, तो ये फोर का मल्टीपल हो जाएगा। अगर मान लो मैंने सिक्स टू भी लिया तो अभी सिक्स माइनस टू फोर हो गया, तो वो भी फोर का मल्टीपल हो गया, तो इट मीन्स ये भी हमारा सिमेट्रिक हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि इसमें ए बी और बी ए चलता है। ठीक है, तीसरा है हमारे पास ट्रांजिटिव।
अब ट्रांजिटिव क्या होता है? ट्रांजिटिव में हम बार बार यही पढ़ चुके हैं, A B belongs to R है, B C belongs to R है, then A C belongs to R होना चाहिए, ठीक है। तो अब हमारी आर आर सेट की कंडीशन क्या है कि मल्टीपल ऑफ फोर, सिर्फ माइंड में ये ध्यान में रखना है। अब हमारे ऑर्डर्ड पेयर इस टाइप के थे, जैसे मान लो मैंने कोई भी ले लिया, सपोज मैंने वन फाइव एंड वन ले लिया, ठीक है, तो फाइव और वन का जो डिफरेंस होगा फोर होगा, तो four is a multiple of four हो गया, ठीक है, फोर वन ज़ा फोर होता है। अब अगर वन फाइव ले लेती हूँ तो वो भी मल्टीपल ऑफ फोर होगा, तो इसका ए सी क्या बनेगा, फाइव फाइव बनेगा, तो फाइव माइनस फाइव ज़ीरो होता है, zero is a multiple of four, तो it means ये हमारा ट्रांजिटिव भी हो जाएगा। तो जो रिफ्लेक्सिव भी होता है, सिमेट्रिक भी होता है एंड ट्रांजिटिव भी होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, इक्विवेलेंस रिलेशन। तो ये हो जाएगा हमारा इक्विवेलेंस रिलेशन, ठीक है। अब अगले में हमें क्या करना है, R equals to A B, A equals to B, तो it means ए और बी दोनों इक्वल होने चाहिए। जब इस टाइप का क्वेश्चन और एलिमेंट्स हमारे यही हैं, ठीक है, तो इसके अंदर हमारे ऑर्डर्ड पेयर कैसे बनाएंगे जब इक्वल हैं दोनों। तो मान लो मेरे पास यहाँ पर एलिमेंट्स क्या हैं, ज़ीरो टू ट्वेल्व हैं, ठीक है, zero one two three up to so on. इसमें भी ऐसे हैं zero one two three up to so on, क्योंकि ये ए सेट है ये बी सेट है, दोनों इक्वल हैं, ठीक है। तो अब यहाँ से ऑर्डर्ड पेयर जो मेरे बनेंगे वो कैसे बन सकते हैं, zero zero, zero one, zero two, ठीक है, ऐसे वन के साथ बना लेंगे वन वन, वन टू, ठीक है, ऐसे टू के साथ बना लेंगे two one, two two, corresponding बहुत सारे ऑर्डर्ड पेयर आ जाएंगे इस आर सेट के अंदर। अब हमें चेक करना है सबसे पहले आ, क्या चेक करना है हमें, रिफ्लेक्सिव। अब रिफ्लेक्सिव के सेम स्टेप्स रहेंगे कि A A belongs to R होना चाहिए, तो A A belongs to R. अब आप चेक कीजिए ए ए, तो इसमें क्या इटसेल्फ ऑर्डर्ड पेयर नहीं आएंगे, आएंगे वन वन आएगा, टू टू आएगा, थ्री थ्री आएगा, तो रिफ्लेक्सिव तो हो गया ना ये। अब उसके बाद है हमारा सिमेट्रिक, ठीक है। अब सिमेट्रिक में क्या होगा, सिमेट्रिक में क्या होता है, A B belongs to R, then B A also belongs to R होना चाहिए। अब चेक कर लीजिए, अगर यहाँ पर जैसे वन टू आ रहा है तो वन टू का टू वन भी होगा, वन ट्वेल्व है तो ट्वेल्व वन भी होगा, तो it means ये सिमेट्रिक भी हो जाएगा। उसके बाद है थर्ड हमारा ट्रांजिटिव। अब ट्रांजिटिव क्या होता है, ए बी, जैसे मान लो मैंने ये ले लिया वन टू ले लिया, one two belongs to R है, two one belongs to R है, तो इससे क्या बनेगा, वन वन बनेगा, तो वो भी किसको बिलोंग कर रहा है, आर को कर रहा है, तो ये ट्रांजिटिव भी हो गया, तो it means ये वाला सेट भी हमारे पास इक्विवेलेंस रिलेशन हो जाएगा। अब एक चीज़ और है यहाँ पर, find set of all element related to one in each case, ठीक है, तो आपको वो बताने हैं ईच केस में जैसे पहला केस क्या था, मल्टीपल ऑफ फोर वाला था, तो आपको मल्टीपल ऑफ फोर वाले के अंदर ऐसे एलिमेंट्स ऑर्डर्ड पेयर लेने हैं जो जो कि वन से रिलेट हो। तो ऐसे क्या हो सकते हैं, आप उसके अंदर ले लीजिए वन, फाइव और नाइन। तो ऑर्डर्ड पेयर क्या हो सकते हैं, ठीक है, तो उसके अंदर हमारे पास ऑर्डर्ड पेयर क्या हो सकते हैं, एक तो वन वन हो सकता है, वन फाइव हो सकता है एंड वन नाइन हो सकता है, क्योंकि देखो वन वन ज़ीरो तो मल्टीपल हो गया, वन फाइव हो गया, वन नाइन, तो वन इसके अंदर कंटेन भी कर रहा है और ये फोर का मल्टीपल भी होगा, ठीक है। तो ये हमारे पास इसके अंदर एलिमेंट्स आ जाएंगे one one, one five and one nine.